नमस्कास दोस्तों मेना नाम है स्वारोग और आपको बहुत स्वाइब है आपको अपने यूटीब चैनल इट स्पूल ने दोस्तों आजकी बूड़ी हमें हमें बात करने बाले हैं कि आप दिक्षा एप पर कैसे रिजिस्ट्रेशन कर सकते हैं दोस्तों दिक्षा एप में रिजिस्टर होने के लिए सबसे पहले आपको दिक्षा एप को अपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको सिंब्ली वहाँ पर क्लिक करके इस एप को ढौनलोड करके ओपन कर लेना है जोस्तों एप को ओपन करने के अब सब से पहले आपको अपनी प्रैफरड लेंगोईज को सलेक्ट कर लेना है Language को select करने के बाद आपको Next पर click कर देना है जिसके बाद आपको बताना है कि आप एक teacher हैं जहां फिर student है इसके बाद आपको अपनी board को select कर लेना है जैसे कि CVSC board, हिमाचलal board, Punjab board, extra Board को select करने के बाद आपको जाड़ जखें پर click कर देना है इसके बाद आपको medium of study को select कर लेना है जैसे कि English, Hindi और Punjabi Medium को select करने के बाद आपको अपनी class को select कर लेना है जहां पर मैं 10 प्लस 2 को choose कर रहा हूँ अपनी class को select करने के बाद आपको simply ok जहां फिर जारी रखें पर click कर देना है इसके बाद आपको इस app में registration करने के लिए सबसे पहले profile वाले option पर click कर देना है profile वाले option पर click करने के बाद आपको simply login के button पर click कर देना है जिसके बाद आपको register here पर click कर देना है लेकिन अगर आप चाहें तो directly अपने gmail account के साथ भी जहां पर registration कर सकते हैं जिसके लिए आपको sign in with google पर click कर देना है register here पर click करने के बाद आपको simply next page पर अपना year of birth select कर लेना है year of birth को select करने के बाद आपको simply यहां पर next option में अपना full name enter कर देना है उसके बाद आपको एक verification method को choose करना है जिसमें आपको mobile number जहाँ email address का option होगा verification method को choose करने के बाद आपको simply अपना mobile number जहाँ फिर email address जहाँ पर enter कर देना है इसके बाद आपको next एक strong password को create करना है जिसमें की कम से कम एक capital letter, एक small letter, एक special character और एक numeric character होना बहुत जुरूरी है और आपका password कम से कम 8 character का होना बहुत जुरूरी है इसके बाद आपको same password को enter करके अपना password confirm कर लेना है इसके बाद आपको आपके phone number पर जहाँ फिर आपके email address पर एक OTP आएगा आपको उस OTP को जहाँ पर enter करके submit पर click कर देना है जिसके बाद आपको एक message आएगा verification successful login to continue आपको जहाँ पर वही email ID जहाँ फिर phone number को enter करना है जो कि आपने registration के time enter किया था और उसके बाद अपना registration वाड़ा password जहाँ पर enter करके आपको simply login पर click कर लेना है जिसके बाद आप अपनी class का सारा syllabus जहाँ पर access कर सकते हैं तो दोस्तों मारी आज की उडियों बीद नहीं आपको अच्छा लगा उडियों चुरूर करते हैं और साथ साथ हमारे चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए